देखिए मैंने आपको पहले ही कहा था कि इनका खयाल रखिए वरना मौसम बदलते ही इनकी तबियत और खराब हो जाएगी जी अब मैं क्या करूँ डाक्टर सहाब तुम बस इनका खयाल रखो इन्हें गर्मी बरदाश्त नहीं होती है तो कोशिश करो कि कोई AC या कुलर वगएरा खरीद लो डाक्टर इतना कहकर चला गया और वहां खड़ा कमल रोने लगा कमल बहुत ही गरीब था वो मजदूरी करता था और बड़ी मुश्किल से अपना घर चलाता था कमल के घर में उसकी मा के अलावा उसकी पत्नी पल्लवी रहती थी कमल की मा को गर्मी बिल्कुल बरदाश्त नहीं हो पाती थी जरा से गर्मी बढ़ने पर उनके हाथ पैर सूजने लगते थे और पसीने की वज़ा से पूरे बदन पर अजीब से धब्बे बन जाते थे ये हर बार की कहानी थी लेकिन बढ़ती उम्रे के साथ कमल की मा की हालत तब बौर जादा खराब होने लगी थी बस कीजिए आप इस तरह रो ये मत कमल मजबूर था इसलिए वो अपने आसू नहीं रोक पा रहा था उदर उसकी पतनी पलवी भी ये सब देख कर दुखी थी कमल तो सुबह होते ही अपने काम पर चला जाता था पर अपनी साथ को गर्मी से बचाने के लिए पलवी सारा दिन उनके पास बैट कर उन्हें पंखा जलती रहती ताकि उन्हें पसीना ना आए और उन्हें गर्मी ना लगे पलवी का ऐसा प्यार देख कर उसकी साथ बिमला की आँखों में आसुआ जाते मैंने जरूर पिछले जनम में कोई अच्छे करम किये होंगे जो मुझे कमल जैसा बेटा और तुम जैसी बहु मिली तुम दोनों मेरी वज़ा से कितने परिशान हो रहे हो बस अब तो भगवान मुझे जल्दी से उठा ले तब जाकर ना माजी ऐसा मत कहिए आप चली जाएंगी तो हमारा क्या होगा बेटी ही तु परिशान मत हो घंटों से पंखा कर रही है जा जाकर आराम कर नहीं माजी मैं परिशान नहीं हो रही हो बल्कि मुझे तो आपकी सेवा करने का मौका मिल रहा है ए भगवान ऐसी बहु सब को दे कमल और पलवी दोनों विमला की बहुत सेवा करते थे विमला को पंखा करते हुबे पलवी सोचने लगी कि ऐसा क्या किया जाए जिससे उसकी सास के लिए एक एसी का इंतजाम हो जाए और फिर उसी शाम सुनिए आपसे एक बात कहनी थी हाँ बोलोगा आप जितने पैसे कमाते हैं उससे तो हम माजी के लिए कभी एसी नहीं ले पाएंगे हाँ तो मैं सोच रही थी कि इस बार की सर्दियों में मैं भी कुछ काम शुरू कर दू क्या आपके पैसों से हम घर के खर्चे चलाएंगे और जो पैसे मुझे मिलेंगे उन्हें हम जमा करेंगे और भगवान ने चाहा तो दोनों मिलकर अगली गर्मियों से पहले माजी के लिए एसी ले ही लेंगे तुम्हारे सोच तो अच्छी है पर मा की सेवा घर का काम और फिर बाहर का काम भी तुम कैसे ये सब सम्हाल पाओगी उसकी चिंता आप मत कीजे आप भी तो दिन रात काम करते हो ना तो थोड़ी सी महनत तो मुझे भी करनी चाहिए ठीक है जैसा तुम ठीक समझो किसी तरह गर्मिया बीट गई और फिर पारिश आई तो बिमला कमल और पलवी ने राहत की सांस ली जैसे जैसे कर्मी कम हुई बिमला की तब्यद भी कुछ बहतर होने लगी और साथ ही पलवी ने भी काम ढूनना शुरू कर दिया एक दिन पलवी एक बंगले पर पहुँची कोई है क्या जी यहां बताइए भाया मैं काम ढून रही हूँ कैसा काम कैसा भी जाडू बरतन वगेरा ओ हाँ है न एक्चुली मुझे भी एक मीट के तलाश है तो आपने पहले कहीं काम किया है न नहीं पहले तो कहीं काम नहीं किया अच्छा अच्छा चलिए कोई बात नहीं आप अंदर आ जाओ पलवी घर के अंदर आई तो उसने देखा कि वो एक बड़ा सा हॉल था और वहां काफी सामान था लेकिन सब कुछ पैक रखा हुआ था आप कहीं जा रहे हैं क्या नहीं नहीं मैं तो कल ही यहां शिफ्ट हुआ हूँ पलवी रोज सुबह सुबह राज के घर आती उस वक्त तक राज सोरा होता था पलवी सबसे पहले उसे उठाती फिर उसके लिए चाय नाश्ता बनाती और फिर पूरे घर की साफसफाई करती और इस काम के बदले राज पलवी को अच्छे पैसे भी देने लगा फिर एक दिन तिदिक आप एक काम करो कल मता ना क्यों क्या हुआ भाईया अरे आपको काम करते करते हफता हो गया तो एक चुट्टी तो बनती है ना अफते में परना आपकी सास आपसे नाराज हो जाएंगी नहीं होंगी भाईया मेरी सास बहुत अच्छी है कभी मुझ पर नाराज नहीं होती अब वैसे ठीक है मैं कल नहीं आउंगी बिमला के आराम के लिए कमल और पललवी दिन रात मेहनत कर रहे थे उधर पललवी और राज में अच्छी बनने लगी थी वो राज का पूरा खयाल रखती थी बिल्कुल एक बड़ी बहन की तरह राज भी उससे खूब बाते करता था और उसे बड़ी बहन की तरह ही सम्मान देता था एक दिन राज ने पलललवी से पूछा अच्छा और आप कबसे काम कर रही हो तो अब ऐसी क्या मजबूरी हो गई कि आपको घर से बाहर निकल कर काम करना पड़ रहा है ये बात सुनकर पलललवी की आँखों में आसू आ गए और उसने रोते हुए राज को सारी बात बता दी पलललवी और कमल का अपनी मा के प्रती प्यार और सेवा भाव देखकर राज भी भावुखो गया ऐसे ही कई दिन बीट गए पललललवी और कमल एसी के लिए काफी पैसे जोड़ चुके थे लेकिन होनी को कुछ औरी मन्सूर था गर्भिया एक पर फिर वापस आने वाली थी ऐसे में बिमला अचानक बेहोश होकर गिर पड़ी उसे दिल का दौरा पड़ा था तो जो पैसे दोनों ने एसी के लिए कमाये थे वो सारे के सारे बिमला की इलाज पर खर्च हो गए और फिर लगता है हम माची के लिए इसी खरीदी नहीं पाईगे पर कब तक एक महीने बाद फिर गर्मी शुरू हो जाएगी और फिर माची को और जादा परिशानी होगी कमाय चुप था क्योंकि पल्लवी की बात सही थी फिर अगलो दिन पल्लवी राज के हाँ काम करने गई तो उसने राज से कुछ नहीं कहा बस चुप चाप अपना काम करती रही ये देखकर राज समझ गया कि जरूर पल्लवी किसी परिशानी में है राज के बार-बार पूछने पर फिर पल्लवी ने उसे सारी बात बता दी राज को भी पल्लवी की बात सुनकर बड़ा अफसोस हुआ और फिर अगले हिदि देदी, वो आपसे एक बात कहनी थी हाँ भया, बताये न देदी, वो मेरी कमपनी ने मेरा प्रमोशन कर दिया है और उसके लिए मुझे दुबई भेज रहे हैं तो मुझे आप यहाँ से जाना होगा ये तो बहुत अच्छी बात है भया भगवान करें आप और तरक्की करो पल्लवी राज की तरक्की से खुश तो थी लेकिन एक साच ये भी था कि राज के चले जाने से अब उसकी नौकरी भी जाने वाली थी ये सोचकर पल्लवी और जादा उदास हो गए लेकिन फिर भी उसने राज से कुछ नहीं कहा फिर कुछ ही दिनों के बाद अच्छा दिबी, मैं चलता हूँ अप एक काम करो, ये कुछ पैसे रख लो नहीं भाईया, मैं ये पैसे नहीं ले सकती मेरी पगार तो आपने पहले ही दे दी है मैं जानता था कि आप मुझसे पैसे नहीं लेंगी चलिए कोई बात नहीं, मैं चलता हूँ अपना ख्याल रखना दी दी इतना कहकर राज टेक्सी में बैट कर वहाँ से चला गया, और पल्लवी भी अपने उत्रे हुए चेहरे के साथ अपने घर की तरफ चल दी गर्मियों शुरो हो चुकी थी और पल्लवी की साज की तब्यत फिर बिगड़ने लगी थी लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जिसकी उम्मीद पल्लवी को तो बिल्कुल नहीं थी जी बताइए मडम आपका कोरियर है और ये एक चिट्थी भी है नहीं भाई आपको कोई गलत वहमी होई है ये इतना बड़ा डिब्बा हमारा नहीं हो सकता और हमें कोई कुछ क्यूं भेजेगा कोरियर वाली की बात सच थी पल्लवी को कुछ समझ नहीं आ रहा था और मनी मन वो राज को दुआएं दे रही थी